नमस्कार। हमारे सामने एक 20 वर्षीय कन्या की कुंडली 29 नवंबर सन 2000 को सुबह दस बजकर अट्ठारह मिनट पर आपका जन्म हुआ है। आपकी कुंडली धनु लग्न और धनु राशि की कुंडली है, यानी आपके लग्न और आपकी राशि दोनों के जो मालिक हैं गुरु बृहस्पति देव हैं। पहले मैं बात करूंगा कुंडली में बैठे हुए ग्रहों की स्थितियों के बारे में कि कौन सा ग्रह कहां बैठकर कैसे रिजल्ट दे रहा है और जीवन में उसका क्या परिणाम है, क्या अच्छाई है, क्या बुराई है आपकी कुंडली के अंदर। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा लगन से, और लगन के भी अलावा मैं बात शुरू करूंगा चंद्रमा से। चंद्रमा को शास्त्र में कहा गया है कि यदि किसी व्यक्ति को जीवन में सफलता चाहिए तो उसका शरीर और उसका मन दोनों एक साथ चलने चाहिए। शरीर कुछ कह रहा है, मन कुछ कह रहा है, दिमाग में ख्याल आ रहे हैं कुछ करने के, बार बार वो ख्याल बदल रहे हैं, मन के अंदर विचारों का आवागमन हो रहा है कि नहीं ये नहीं करना चाहिए, ये कर लेते हैं, अरे वो भी बहुत अच्छा है। आज एक मूवी देख ली, उसके अंदर लड़की सुपरस्टार है तो उसने सोचा मॉडलिंग मॉडलिंग कर लें। अगली मूवी देख ली, उसमें लड़की स्पोर्ट्स पर्सन है तो उसने सोचा स्पोर्ट्स पर्सन कर लें। फिर देखा कोई शेयर बाजार में बहुत अच्छा पैसा कमा गया तो क्यों ना शेयर बाजार में चला जाए। ये सब चीज़ें जीवन में चंद्रमा से देखी जाती हैं, क्योंकि आपका अपने मन के ऊपर जब संतुलन ना हो तो व्यक्ति जीवन में फिकल माइंडेड होता है, और ये फिकल माइंडेड होना उसे जीवन में कुछ भी हासिल करने नहीं देता कि जीवन की अच्छी खासी एज निकल जाती है, पढ़ाई के समय पढ़ाई नहीं, प्रोफेशन के समय प्रोफेशन नहीं, और जॉब की जगह जॉब नहीं। वो सारी की सारी कमियां मुझे आपके चार्ट में दिखाई देती हैं। आपकी कुंडली के अंदर चंद्रमा अमावस्या से अगले दिन का चंद्रमा है, यानी जिस दिन अमावस्या थी उससे अगले दिन आपका जन्म हुआ। अमावस्या के आसपास का चंद्रमा वीक होता है, जैसे आकाश में चंद्रमा दिखाई नहीं देता अमावस्या या उसके आसपास के दिनों में, ऐसे ही कुंडली के अंदर भी जब चंद्रमा की स्थिति ऐसी हो कि सूर्य के आसपास चंद्रमा दिखाई दे तो इसको कहते हैं वीक चंद्रमा। ये आपकी मानसिकता को खराब करता है। दूसरा, चंद्रमा राहु केतु के बहुत ज़्यादा निकट है, 19 डिग्री का चंद्रमा है, 22 डिग्री का केतु है। जब जब राहु केतु के निकट चंद्रमा या सूर्य होते हैं तो उस पर ग्रहण लगाते हैं। अब आपकी कुंडली के अंदर आपकी राशि का मालिक, आपके मन का मालिक, आपकी सोच का मालिक चंद्रमा जब इस प्रकार से पीड़ित हो तो आपने जितने भी सारी चीज़ें मुझे लिखकर बताई हैं कि कभी पढ़ाई चल रही है साइकोलॉजिस्ट में, मन कह रहा है यूपीएससी की तैयारी कर लें, एक तरफ आपको मोटिवेशनल स्पीकर भी बन रहा है तो दूसरी तरफ आपको बिजनेस भी बहुत अच्छा लगता है। यानी एक व्यक्ति के हाथ में इस समय चार या पांच प्रोफेशन है, लेकिन चारों पांचों प्रोफेशन में वो ये डिसाइड नहीं कर पा रहा कि मुझे करना क्या है। और अगर आपके जीवन में ऐसा ही चलता रहा तो आपका पूरा जीवन निकल जाएगा, लेकिन आप एक अच्छे सक्सेसफुल इंसान नहीं बनेंगे। इसलिए उस चीज़ का आज मैं समाधान दूंगा आपको। तो सबसे पहले तो चंद्रमा बहुत ख़राब है इस कुंडली का, उसको ठीक करना पड़ेगा। यानी जहाँ बुद्धि ठीक वहाँ डिसीजन ठीक हो जाएंगे, फिर व्यक्ति एक तरफ चलना शुरू हो जाएगा। आपकी राशि और लगन दोनों का मालिक है बृहस्पति, वो कुंडली में छठे घर में बैठा है, शत्रु की राशि में बैठा है और शत्रु की राशि से एक्सचेंज करके बैठा है। यानी लगन में शुक्र है और बृहस्पति यहाँ है। बृहस्पति और शुक्र दोनों एक दूसरे की राशि में हैं। जब छठे घर से लगन लग्नेश का राशि परिवर्तन हो, ये जीवन को संघर्षरत बनाता है। ऐसा व्यक्ति का जीवन संघर्ष का जीवन होता है। स्वयं के बल पर अचीवमेंट करने में परेशानियां आती हैं, हेल्थ इश्यूज रहते हैं लाइफ में, बॉडी पूरी तरीके से एक तरीके से संपन्न नहीं हो पाती, या कह सकते हैं बॉडी के अंदर कोई ना कोई छोटे मोटे रोग लगे रहते हैं। अच्छा इम्यून सिस्टम ना होना भी इन्हीं कॉम्बिनेशंस के कारण देखा जाता है। तो लग्नेश और चतुर्थेश बृहस्पति जब छठे घर में हो तो ये इन प्रकार की परेशानियों को देता है। साथ ही साथ खुद के बल पर मकान बनाना भी जीवन में बड़ा मुश्किल हो जाता है। आपकी कुंडली में शनि भी छठे घर में है। छठे घर में शनि बृहस्पति का योग हो तो ये कॉम्बिनेशन मेहनत तो खूब कराता है, मेहनत से सफलता भी दिलाता है, क्योंकि व्यक्ति साहसिक किस्म का है, उसके मन में जज्बा तो है कि जीवन में मुझे कुछ करना है, आगे बढ़ना है, लेकिन उसके लिए सही डायरेक्शन की आपको ज़रूरत है, तभी आप कुछ कर पाएंगे। नहीं तो आप जीवन में सिर्फ सोचते रह जाएंगे और जीवन आपका ख़त्म हो जाएगा या निकल जाएगा। अब बृहस्पति के साथ शनि है, शनि कुंडली में तीसरे घर का मालिक होकर तीसरे घर को वापस देखता है, यानी व्यक्ति साहसिक किस्म का है, उसके भीतर धैर्य है, वो जीवन में आगे बढ़ सकता है। अब यही शनि आप देखिएगा कुंडली में धन भाव का मालिक भी है, वो भी कुंडली में, यानी पैसे को कमाना और पैसे को धन संचय करने में आपको प्रॉब्लम आएगी। यानी आप जीवन में धन तो कमाएंगे, लेकिन धन आपका किसी ना किसी कारणवश उठता रहेगा। हो सकता है किसी कार्य के लिए लोन ले लें, कर्ज ले ले, उसमें उठ जाए, आपकी हेल्थ के ऊपर खर्च हो जाए, क्योंकि शनि बृहस्पति जब छठे घर में हो तो ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं होता, खास तौर पे अगर ये वक्री हो। <clears throat> वक्री ग्रह जीवन में चेष्टा बली होता है, यानी व्यक्ति के अंदर इच्छाओं का तो भरमार होता है, <clears throat> लेकिन वो इच्छाएं कब कितनी संपन्न होंगी वो आपकी कुंडली पर और उसकी दशाओं पर निर्भर करता है। यानी अभी तक <clears throat> जो एक कॉम्बिनेशन है उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स तो दिखाई दी हैं। सूर्य को देखिए, भाग्य स्थान का मालिक होकर बारहवें घर में है। ऐसा अकेला सूर्य आपको आंखों से संबंधित तकलीफ दे सकता है, आंखों के रोग दे सकता है। सूर्य भाग्य स्थान का मालिक होकर द्वादश भाव में व्यक्ति अपने भाग्य को बनाने के लिए प्रयास करता है, वो प्रयास उसमें कभी-कभी असफल भी होते हैं। उन प्रयासों को पूर्ण करने के लिए उसे अपने जन्म स्थान से दूर भी जाना पड़ता है, यानी पढ़ने के लिए या काम करने के लिए, तो वो यहाँ दिखता है। मंगल के बारे में बात करें कि पंचम भाव का मालिक जब कुंडली के दशम भाव में बैठे और वो द्वादश भाव का मालिक भी हो, तो ऐसे लोगों को जीवन में राज्य सरकार से संबंधित कार्य अगर वो करते हैं या उनकी कोई नौकरी या तैयारी करते हैं तो उसमें सफलता के योग दिखते हैं। मंगल पंचमेश होके पंचम भाव को देख रहा है, यानी अपने घर को ग्रह का देखना आपकी शिक्षा के लिए अच्छा माना जाता है। बुध ग्रह बुद्धि का ग्रह है, आपकी एजुकेशन का ग्रह है, वो भी आपके पंचम भाव को देखता है। यानी बुद्धि में और एजुकेशन में तो कोई कमी नहीं है कि व्यक्ति में बुद्धि फर्स्ट क्लास है, उसकी कैचिंग पावर अच्छी है, उसका कैच बात को समझने का तरीका अच्छा है, लेकिन कब कहाँ कितनी मेहनत करनी है वो अभी व्यक्ति को उस बारे में कोई जानकारी है नहीं। बुध आपकी कुंडली में देखिएगा, सप्तम दशम का मालिक होके एकादश भाव में बैठा है और वही बुध यहाँ स्वग्रही होके भी है। तो कभी-कभी ऐसे लोगों के जीवन में शादी से संबंधित स्थितियां भी काफ़ी जल्दी आ जाती हैं कि भी आपके जीवन में कोई रिश्ता अच्छा आया, माँ बाप ने कहा भैया अच्छा रिश्ता है कर लो, क्योंकि जून 2023 और 2024 यानी 2023 के जून के बाद और 24 के अंत तक डेढ़ वर्ष का समय आपके जीवन में ऐसा आ सकता है जो आपको अचानक से किसी प्रकार के शादी के संबंधन में बांध सकता है। यानी आपके पास कोई अच्छा रिश्ता उस दौरान आ सकता है। कुंडली में अरेंज मैरिज के योग ज़्यादा हैं, लव मैरिज के योग नहीं हैं, और लव अगर हो भी जाए तो वह जीवन में सफल नहीं होगा, क्योंकि आपकी कुंडली में यहाँ पंचम भाव का मालिक मंगल है फिर से, और वो नीच का होकर बैठा है। ये लव रिलेशंस के लिए अच्छा नहीं होता। मैरिड लाइफ वाइज स्थितियाँ हैं ठीक हैं। यहाँ भी देखिएगा ये, ये मंगल जो यहाँ दशम में बैठा है, आपकी बुद्धि शिक्षा का मालिक कर्म में बैठा है, यानी व्यक्ति जीवन में ऐसी पढ़ाई करेगा, ऐसी शिक्षा करेगा जो उसको अपनी प्रोफेशनल लाइफ में काम आएगी। साथ ही साथ संतान से संबंधित नजरिए में ये कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं, ऐसे लोगों को संतान प्राप्ति में कष्ट या देरी का सामना करना पड़ता है।
तो ये तो थी एक ग्रहों की स्थितियाँ जो कुंडली में यहाँ बैठी हुई हैं आपकी। अब मैं कुछ बात करता हूँ दशा की। कोई भी ग्रह कुंडली के अंदर अच्छा है या बुरा है, वो जब तक बुरे फल नहीं देगा जब तक उसकी दशा नहीं आए, और वो जब तक अच्छे नहीं फल नहीं देगा जब तक उसकी दशा नहीं आ जाती। यानी ग्रहों का फल उसकी दशा के आने जाने पर निर्भर है। चंद्रमा की दशा आपको चल गई। अब आप देखिएगा कि आपको 2017 से चंद्रमा की दशा शुरू हो गई, यानी 17-18 वर्ष की उम्र से। कौन है चंद्रमा? अष्टम भाव का मालिक। अष्टमेश जब लगन में हो, लाइफ के अंदर हर्डल्स बढ़ा देता है, संघर्ष को बढ़ा देता है। चंद्रमा राहु केतु अक्षस पे है, छठे घर के मालिक शुक्र के साथ है और अमावस्या के आसपास का है। स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं माना जाता, सोच के लिए अच्छा नहीं है, मानसिकता के लिए अच्छा नहीं है। कभी मन के अंदर परेशानी है, कभी मन में बेचैनी है, कभी मन में भावुकता है, कभी मन में विचारों का आदा बदल है, यानी दिमाग एक जगह टिक नहीं रहा। वो सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। ये कुंडली बिजनेस की कुंडली बिल्कुल भी नहीं है, ये कुंडली नौकरी की कुंडली है। एक बात, नौकरी में भी यहाँ आप देखिएगा कि प्राइवेट सेक्टर मुझे ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रहा है बनिस्पत सरकारी सेक्टर के। यानी आपका जो जीवन है वो प्राइवेट सेक्टर में मुझे ज़्यादा मजबूत दिखाई देता है। इसलिए जब व्यक्ति को ये पता लग जाए कि भैया सरकारी में कोई योग नहीं बनता इतना अच्छा खासा, बिजनेस में मुझे जाना नहीं, इसलिए उसे अपनी पढ़ाई पे ध्यान देना चाहिए और वो पढ़ाई को प्राइवेट सेक्टर में काम करते हुए उसको आगे बढ़ाना चाहिए। आपने कहा सर मेरा करियर किस में है, मैं बहुत कंफ्यूज्ड हूँ, मैं बीए साइकोलॉजी कर रही हूँ, मुझे साइकोलॉजिस्ट बनना है। एक डॉक्टर के हॉरोस्कोप में चंद्रमा पीड़ित होता है, एक साइकोलॉजिस्ट के हॉरोस्कोप में चंद्रमा पीड़ित होता है, या ऐसे मानसिक रोग वाले लोग भी होते हैं, उनका खुद का चंद्रमा भी कहीं ना कहीं पीड़ित होता है, जिससे वो सामने वाले को समझ सकें या उनकी बातों को जान सकें या उनकी फीलिंग्स के अंदर उनके साथ मिलकर बात कर सकें। तो साइकोलॉजी के नाम का सब्जेक्ट आपने चुना, चंद्रमा की दशा में वो आपने चुन लिया। मैं तो खैर इस चीज़ से सहमत नहीं हूँ, लेकिन आपने जिस सब्जेक्ट को चुना है उसमें पूर्ण सक्सेस मुझे दिखाई दे नहीं रही है, क्योंकि कुंडली में मंगल आपकी शिक्षा कराने वाला ग्रह है। ये मंगल पंचम भाव का मालिक है, पंचमेश पंचम को देख रहा है। साथ ही साथ मैं इसका एक कॉम्बिनेशन और देखना चाहूँगा आपके चार्ट में कि आपकी कुंडली में जो मंगल है वो चंद्रमा के नक्षत्र में बैठा हुआ है और कुंडली में चंद्रमा बुध से काफ़ी संबंधित भी बनाता है, यहाँ बृहस्पति के साइन में है। तो अगर आप अपनी जीवन में, जैसे आपने साइकोलॉजी का सब्जेक्ट लिया, आप इसके अंदर बीए कर रहे हैं, आप इसके अंदर एमए करिए और इसमें आगे बीएड वगैरह करते हुए अगर इस लाइन में आप टीचिंग लाइन में जाएंगे तो आपके लिए वो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो अगर आपका फोकस इन्हीं चीज़ों पे है कि भाई मैं साइकोलॉजिस्ट का कोर्स कर रही हूँ, क्योंकि उम्र हो गई आपकी बीस साल, बीस साल में लगभग या तो फाइनल ईयर में व्यक्ति आने वाला होता है या चल रहा होता है या सेकंड ईयर पास होने वाला होता है। तो बीए तो आपकी हो जाएगी, उसके बाद आएगी एमए की बारी। दशा भी चंद्रमा की काफ़ी लंबी है, चंद्रमा लगन में बैठे हुए हैं, पढ़ाई के मालिक मंगल से दृष्ट हैं, इसका मतलब पढ़ाई हो जाएगी। यदि आप अपनी क्षेत्र में इसी में शिक्षा आपको आगे बढ़ाते हैं और बाद में जाके आप इसी क्षेत्र से संबंधित शिक्षा करते हैं तो वो आपके लिए एक सही रास्ता होगा। तो मैं समझता हूँ आपने जो अपना कैरियर ये चुना है, आप उसको आगे बढ़ाइए और आगे बढ़ा के इसी चीज़ में मास्टर्स करिए और उसमें टीचिंग लाइन में आप जाइएगा। बाकी इसमें कोई सरकारी नौकरी या बिजनेस या ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मेरी हेल्थ थोड़ी ख़राब रहती है, मुझे माइग्रेन है जिसकी वजह से मेरे इफेक्टिवली वर्क नहीं करता है। माइग्रेन कहाँ से निकलता है? जब शरीर के अंदर किसी भी बॉडी पार्ट के अंदर पुअर ब्लड सप्लाई हो जाती है या ब्लड से संबंधित प्रॉब्लम आती है तो व्यक्ति को उस पार्ट में प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। किसी भी बॉडी पार्ट के अंदर अगर ब्लड का संचारण बंद हो जाए तो वहाँ से उसमें सुन्न हो जाएगा वो हिस्सा, वो हिस्सा खराब हो जाएगा, शुष्क हो जाएगा, सूख जाएगा। आपके चंद्रमा जो कि ब्लड का कारक होता है, चंद्रमा फ्लो है, रक्त है, उसका कारक चंद्रमा है, इसलिए आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम रहती है। उसका सोल्यूशन मैं आपको बता दूंगा, आप ठीक हो जाएंगी। दांत भी आपके टेढ़े मेरे हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है, वो चंद्रमा की वजह से है। बहुत गुस्सा आता है, वो चंद्रमा केतु का रोल है। मंगल से दृष्टि चिड़चिड़ाहटपन भी आएगा। गलत डिसीजन लेती हूँ, इसका कोई सोल्यूशन बताएंगे आपको। शादी कब होगी, कैसी होगी? लव मैरिज के चांस मुझे नहीं दिखाई देते हैं, अरेंज मैरिज के चांस ज़्यादा दिखाई देते हैं। चंद्रमा में बुध का रोल मुझे दिखाई दिया 2023-24 में शादी का योग, वो भी मुझे आपकी कुंडली में दिखाई दिया है। उसके बाद अगर देखें तो केतु, शुक्र, सूर्य, इनमें तो कोई शादी होती नहीं। फिर आती है दशा मंगल की, मंगल, राहु, बृहस्पति, फिर ये स्थिति जाके लगभग लगभग पहुंच जाएगी दो हज़ार उनतीस तीस में। तो आपको निर्णय करना है, क्योंकि शादी की दशाएं तो आती रहती हैं। हो सकता है जब आप पंद्रह साल के हो जब भी शादी की दशा आई हो, लेकिन हर किसी का एक रीज़न होता है जी आपने उस समय शादी क्यों नहीं की। तो शादी ना होने के भी रीज़न है। तो पहला योग जो मैंने आपको बताया वो दो हज़ार तेईस चौबीस में है, दूसरा दो हज़ार उनतीस तीस में बनता है। Which profession will leads me to success, वो मैंने आपको बता दिया कि आप इसी क्षेत्र में आगे बढ़िए, इसमें पीजी करिए, जो इसकी अच्छी से अच्छी पढ़ाई है उसको पढ़िएगा और उसमें आगे एजुकेशन लाइन में या टीचिंग लाइन में जाइएगा। मन से बिल्कुल निकाल दीजिए कि आपको कोई यूपीएससी में या सरकारी नौकरी में जाना है या आपको कोई बिजनेस करना है या आपको कोई मोटिवेशनल स्पीकर बनना, कुछ नहीं बनना है। आपको सिर्फ यही फील्ड पकड़ना है, इसी में आगे चलना है। ये आपकी कुंडली की सबसे बड़ी कमी है कि आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं, आप बार बार उस चीज़ के प्रति चलते हैं, लेकिन उससे सक्सेस नहीं हो, सक्सेस नहीं हो पाते। बहुत सारे करियर आपके दिमाग में आते हैं। तो करियर मैंने आपका निर्धारित कर दिया है, इसमें आगे चलना है।
बहुत ज़्यादा जल्दी ट्रस्ट कर लेती हूँ और हमेशा गलत ट्रस्ट करती हूँ। मेरे को किन चीज़ों को स्पेशली ध्यान रखना चाहिए ये भी बताइएगा। तो आपने अपने आप पे खुद बताया है कि आप दूसरे पे ट्रस्ट करती हैं बहुत जल्दी और ट्रस्ट आपका प्रॉब्लम में आता है, लोग आपका यूज़ कर लेते हैं, आपको इस्तेमाल कर लेंगे लोग बाग। चंद्रमा लोगों के साथ ऐसा ही होता है क्योंकि आप भावनाओं में बहने वाले हैं। किसी को दुख हुआ, आपको भी दुख हो गया, उसने अपने दुख की कहानी आपको बताई, आप उसके लिए तैयार हो गए, आप तो उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, वो आपका इस्तेमाल कर रहा है। आजकल की दुनिया ऐसी नहीं है, आप लोग लोग आपका इस्तेमाल करते हैं, तो उन चीज़ों से आप बच के चलना होगा। क्या करना चाहिए ऐसे लोगों को जो ये अपने जीवन में आगे बढ़ें? आपकी सारी समस्याओं का एक हल कि अगर आपका माइंड ठीक हो जाए, माइंड सेटल हो जाए, बुद्धि ठीक हो जाए, मस्तिष्क एक जगह काम करना शुरू कर दे, तो आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। उसके लिए क्या करना चाहिए? शास्त्र कहता है जब कुंडली में चंद्रमा दूषित हो तो उसके लिए भगवान शिव से बेहतर कोई पूजा होती नहीं है। उसको करने का क्या तरीका वो मैं आपको बताता हूँ। आप अपने आसपास के क्षेत्र में कोई भी अगर शिवलिंग है वहाँ रोज जाइए, रोज जा सकते हैं तो रोज जल चढ़ाइए, नहीं तो हर सोमवार को घर से पंचामृत बनाइए, उसमें जल भरिए, थोड़ा गंगा जल डालिए, दही डालिए उसमें, दूध डालिए उसमें, शहद डालिए, और इन सबको मिलाकर मिक्स करके अपने घर से लोटा भर के ले जाइए और भगवान शिव को जाके जल चढ़ाइए। शिव जी को जल चढ़ाते हुए ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। साथ ही साथ उसके बाद जल से पूरे परिवार को भी स्नान कराइएगा। वहाँ पे जोत जलाइए, वहाँ पर प्रसाद रखिए, शिवलिंग को टच नहीं करिएगा बस, और प्रसाद रखिए और वहाँ पे खड़े होकर अपनी पूजा पाठ कीजिए। दैनिक जीवन में रोजाना आपको एक पूजा करनी है, वो है रुद्राष्टकम। रुद्राष्टकम के तीन पाठ करने हैं, संकट नाशन गणेश स्तोत्र के तीन पाठ करने हैं। यानी पहली पहली पूजा रुद्राष्टकम, दूसरी पूजा संकट नाशन गणेश स्तोत्र, इन दोनों का लिंक मैं आपको भेज दूंगा। दोनों के तीन तीन पाठ करने हैं, एक एक नहीं, तीन तीन पाठ करने हैं। और आज से ही शुरू करो, कोई दिक्कत नहीं है। और शिवलिंग पर जल चढ़ाओ हर सोमवार के सोमवार, और ये दो पूजाएं आप लगातार करो, फिर देखिएगा आप अपने आप मजबूत होते जाएंगे। जिन लोगों का चंद्रमा वीक होता है उनको मेडिटेशन, योगा और प्राणायाम नित्य प्रतिदिन करना चाहिए। खराब चीज़ें, नेगेटिव चीज़ों से बचना चाहिए, चाहे वो टीवी में आती हों, चाहे मैगजीन में आते हों, चाहे मोबाइल में आते हों, इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहिए, तभी आपकी मानसिकता मजबूत हो पाएगी। जहाँ तक स्टोन की बात है कि आप कोई स्टोन पहनना चाहते हैं, मैं अभी आपको किसी रतन पहनने की कोई सलाह दूंगा नहीं, इसलिए आप कोई रतन मत पहनना, नहीं तो उससे आपको प्रॉब्लम ही बढ़ेगी। बस ये पूजा पाठ आपको करनी है, आपका जीवन, आपका भविष्य उज्जवल रहे, यही हमारी ईश्वर से शुभकामनाएं हैं। नमस्कार।